हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका total box office collection में। आज हम बात करने वाले हैं salman khan की सुपर डुपर हिट फिल्म रही bajrangi bhaijaan के सीक्वल यानी कि bajrangi bhaijaan 2 की। आज हम इसी फिल्म के बारे में आपको सारी जानकारी देंगे, लेकिन वीडियो को शुरू करें उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। हम यहां हर रोज आपके फेवरेट स्टार्स और उनकी आने वाली नई मूवीज से जुड़ी जानकारियां लाते रहते हैं। बॉलीवुड सुपरस्टार salman khan ने पिछले साल ही अपनी सुपरहिट फिल्म bajrangi bhaijaan के सीक्वल की घोषणा की थी, लेकिन फिल्म को लेकर किसी भी तरह की कोई डिटेल्ड जानकारी सामने नहीं आई थी। इस फिल्म को रिलीज हुए आज सात साल पूरे हो चुके हैं। इस खास मौके पर फिल्म के लेखक विजेंद्र प्रसाद ने अपनी इस फिल्म को लेकर एक नया अपडेट दिया है। bajrangi bhaijaan के लेखक ने हाल ही में एक इंटरव्यू में इस फिल्म के सीक्वल पर एक काफी बड़ा अपडेट दिया है। एक इंटरव्यू में इस फिल्म के राइटर ने कहा कि अभी इस फिल्म पर काम बंद है। उन्होंने कहा कि मैंने सलमान भाई को एक कहानी सुनाई, लेकिन उन्हें वो पसंद नहीं आई। अब डिसीजन सलमान के ऊपर है कि वो ये फिल्म करना चाहेंगे या नहीं, क्योंकि उन्हें स्टोरी सुनकर मज़ा नहीं आया और बिना मज़े की स्टोरी सलमान बिल्कुल नहीं करते। इस दौरान उन्होंने ये भी साफ किया कि फिल्म के अगले पार्ट में पहले ही पार्ट को आगे कंटिन्यू किया जाएगा। bajrangi bhaijaan 2 की कहानी आठ से दस साल का लीप लेगी, यानी कि आठ से दस साल बाद यह स्टोरी फिर से वहीं से स्टार्ट होगी जब बजरंगी मुन्नी को पाकिस्तान छोड़कर इंडिया में जाता है। उसके बाद आठ से दस साल बाद ये स्टोरी स्टार्ट होगी। उन्होंने उम्मीद जताई कि सीक्वल पहले बात से कम नहीं होगा। वहीं फिल्म के नाम का खुलासा करते हुए उन्होंने बताया कि सीक्वल का नाम पवन पुत्र भाईजान है। विजेंद्र प्रसाद ने यह भी खुलासा किया कि उन्हें मेगास्टार चिरंजीवी की पासीवड़ी प्रणम से bajrangi bhaijaan फिल्म के बारे में मूल विचार मिला था। विजेंद्र प्रसाद के एक सहयोगी ने सुझाव दिया था कि उन्हें एक फिल्म बनानी चाहिए जिसमें हमारा हीरो पाकिस्तान जाकर उन्हें कोसता है, लेकिन उन्होंने स्क्रिप्ट में सुधार किया। ज़्यादा एक ऐसी फिल्म बनाने का था जो दोनों देशों के बीच दुश्मनी को बढ़ाए नहीं बल्कि इसे कम करे। तो दोस्तों, अब सलमान के फैंस के लिए शायद ये बुरी खबर है कि bajrangi bhaijaan 2 पर अभी फ़िलहाल काम नहीं चल रहा, लेकिन घबराने की बात नहीं है क्योंकि भाईजान आ रहे हैं इसी साल के एंड में अपनी मूवी लेकर, किसी का भाई किसी की जान। तो दोस्तों, आप कितने एक्साइटेड हैं फिल्म के लिए, हमें ज़रूर बताइए कमेंट सेक्शन में, और ऐसी ही वीडियोस के लिए हमारे channel total box office collection को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए।